Hi guys, welcome back to another video. Guys इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप कैसे YouTube वीडियो के लिए वीडियो को कैसे एडिट कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो एडिट करना नहीं आता है तो आप एक अच्छा वीडियो नहीं बना सकते हैं YouTube के लिए। तो गाइस इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से मैं वीडियो को एडिट करता हूँ या तो किस तरीके से आप वीडियो को एडिट कर सकते हैं। और गाइस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे instagram में फॉलो कर लीजिएगा। तो गाइस हम लोग बात करते हैं कि किस तरीके से हम लोग वीडियो एडिट करेंगे या तो कौन सा ऐप से एडिट करेंगे। तो गाइस mobile से मैं एडिट करने वाला हूँ और अगर आप बोलेंगे तो पीसी से भी मैं एडिट कर दूंगा। ओके, तो गाइस mobile में के लिए हम लोग काइन मास्टर का यूज़ करने वाले हैं क्योंकि गाइस ये सबसे ज़्यादा बेटर लगता है। तो काइन मास्टर का आपको आपके पास होगा काइन मास्टर तो उससे आप एडिट कर सकते हैं। तो गाइस काइन मास्टर को आप सबसे पहले ओपन करेंगे। हम लोग एक वीडियो एडिट करने करने वाले हैं। तो गाइस ओपन करने से पहले आपको इस तरीके से वीडियो को शूट करना है, मतलब हॉरिजॉन्टल में शूट कीजिएगा। उसके बाद आप वीडियो शूट कर लीजिएगा। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, काइन मास्टर ओपन करेंगे। उसके बाद यहाँ देख देख सकते हैं sixteen is to nine ratio है, इस इस पर हम लोग को क्लिक करना है और इसी पे हम लोग को वीडियो शूट करना है। तो उसके बाद यहाँ मीडिया में जाएंगे और आप कोई भी एक वीडियो जो शूट किए हैं उसको सिलेक्ट कर ले कर लीजिए। बैक आ जाता हूँ मैं और यहाँ हम लोग का जो एक प्रोजेक्ट लिया हुआ है मैं पहले से सिलेक्ट कर लिया था, इसको मैं एडिट करके दिखाने वाला हूँ। तो गाइस इसको ये वीडियो हम लोग का जैसे यहाँ आ गया है तो इसमें अगर आपका कोई एक्स्ट्रा पार्ट रहता है तो उसको आप सिंपली ट्रिम कर सकते हैं। तो सिंपली यहाँ टाइमलाइन पे क्लिक करेंगे और यहाँ जो कैंची का ऑप्शन है उसके बाद trim to left play head है, राइट टू प्ले हेड है। अगर आप लेफ्ट वाले करेंगे तो लेफ्ट साइड का सारा कट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप यहाँ देख सकते हैं कट हो गया। और यहाँ जो बटन है रिस्टोर का, इसे फिर से वापस आ जाएगा। फिर इस तरीके से आप इसको कट कर सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हैं। तो इस लेयर पे क्लिक करेंगे और अगर हम लोग को कुछ टेक्स्ट ऐड करना है तो यहाँ टेक्स्ट आ गया, टेक्स्ट इफेक्ट सब होता है। तो यहाँ आप सिंपली टेक्स्ट करेंगे कुछ, जैसे कि instagram हम लोग टेक्स्ट लिखते हैं तो instagram लिखें और उसके बाद इसको आप साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद इसको कहीं भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो हम लोग यहाँ रख दिए हैं इसको और इस पर हम लोग और एडिट कर सकते हैं। इस पर क्या कि इसको मतलब ज़्यादा लेयर को इसका बढ़ा घटा सकते हैं, मतलब हम लोग चाहें तो इसको इधर उधर कर सकते हैं। ओके, तो गाइस हम लोग अब इसको जितना चाहिए, जितना लंबा आपको चाहिए ये तो वहाँ तक आप रख दिए। उसके बाद यहाँ फॉन्ट आ गया। फॉन्ट में आप देख सकते हैं बहुत सारा फॉन्ट आपको यहाँ मिल जाएगा, इन सबको आप यूज़ कर सकते हैं। लैटिन में अगर आप करेंगे तो यहाँ भी बहुत सारा फॉन्ट आ गया। कोई एक फॉन्ट मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और instagram यहाँ आ गया। उसके बाद instagram को आप देख सकते हैं कि instagram आ गया, सही बोल्ड में है, फॉन्ट है, बी वन फॉन्ट का नाम है। और आप इसका इन एनिमेशन भी लगा सकते हैं। ओके, एनिमेशन इसमें लगा सकते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं बहुत सारा एनिमेशन आ गया है, पॉप हो गया, फेड आ गया है। तो मैं पॉप का यूज़ करता हूँ और इसका इन एनिमेशन हो गया। आप इसको आउट एनिमेशन भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ सिंपली आपको मिल जाएगा।
और आउट एनिमेशन जो अच्छा लगता है मैं यूज़ कर लेता हूँ। आप यहाँ देख लेंगे कितना जो आपको अच्छा लगेगा उस तरीके से आप यूज़ कीजिएगा। तो आउट एनिमेशन इन एनिमेशन हम लोग सीख लिए और टेक्स्ट कैसे ऐड करना है, फॉन्ट कैसे ऐड करना है, आप इस तरीके से फॉन्ट टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं, एनिमेशन ऐड कर सकते हैं। उसके बाद गाइस यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए और इम्पोर्टेंट होता है कि हम लोग instagram का एनिमेशन यूज़ करते हैं, सब्सक्राइब बटन का एनिमेशन यूज़ करते हैं, तो वो सब हम लोग कैसे करेंगे वो सब भी सीखेंगे। और गाइस कोई भी पार्ट को अगर आपको दो भाग में बांटना है तो सिंपली आप कर क्या सकते हैं, यहाँ आप क्लिक करेंगे टाइमलाइन पे और उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं टाइमलाइन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ जो कैंची का ऑप्शन आ जाता है उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद स्प्लिट एट प्ले हेड कर दीजिएगा तो वो दो भाग में बढ़ जाएगा। फिर इधर से अगर आप रिस्टोर कर देते हैं तो ये आपका रिस्टोर भी हो जाएगा और ट्रिम प्ले ट्रिम लेफ्ट भी कर सकते हैं, राइट भी कर सकते हैं। और सिंपली आपको रिस्टोर का बटन से आप सारा जो काम किए हैं वो वापस भी आ जाएगा। तो गाइस अब हम लोग बात करें कि हम लोग instagram का एनिमेशन, सब्सक्राइब बटन का एनिमेशन कैसे लगाते हैं, कैसे उसको करते हैं। ओके, तो लेयर पे क्लिक करेंगे, मीडिया पे क्लिक करेंगे और गाइस जहां आप instagram का एनिमेशन सेव कर करके रखे हैं वहां से आप instagram का एनिमेशन लीजिएगा, कैसे बनाना है उस पर भी वीडियो आ जाएगा। instagram का एनिमेशन कैसे बनाना है, सब्सक्राइब बटन का कैसे बनाना है, वो सब भी आ जाएगा। उसके बाद यहाँ आप देख सकते हैं क्रोमा की का ऑप्शन है, इसको इनेबल कर दीजिएगा। तो होगा क्या कि ग्रीन स्क्रीन में होता है instagram का एनिमेशन वीडियो, ये आपका इस तरीके से आ जाएगा। और यहाँ से आपको इसको छोटा कर देना और साइड में कहीं रख देना। तो यहाँ इसमें होता क्या है कि instagram का एनिमेशन आप नहीं भी बोलते हैं तो आपका instagram प्रचार हो जाता है, सब समझ जाता है कि आपका इंस्टा आईडी क्या है। तो आप भी मुझसे instagram में ज़रूर मिल लीजिएगा। और गाइस इसी तरह आप अगर सब्सक्राइब बटन का एनिमेशन यूज़ करना चाहते हैं तो सिंपली लेयर पे मीडिया पे क्लिक करना है। उसके बाद सब्सक्राइब बटन जहां आप रखे हैं उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा और सिंपली उसी तरह का आप यहाँ देख सकते हैं क्रोमा की है, क्रोमा की को इनेबल कर लीजिएगा। उसके बाद इसको इसको भी एडजस्ट करके सही जगह पे रख दीजिएगा और इस तरीके से आप सब्सक्राइब बटन भी ऐड कर सकते हैं। इसको हम लोग यहाँ रख दिए हैं। उसके बाद आप ले करके भी देख सकते हैं कि आपका सही हुआ है कि नहीं हुआ। आप ज़्यादा टाइम दीजिएगा, मैं थोड़ा सा बेसिक नॉलेज दे देता हूँ। इस तरीके से आप देख रहे हैं कि ये हम लोग का सब्सक्राइब बटन ऐड हो गया है। और अगर आपको कुछ और ऐड करना है तो वो भी आप ऐड कर सकते हैं। आपको जितना अच्छा एडिटिंग करना है आप कर सकते हैं खुद पे। बस आपको अगर अच्छा एडिट करना है तो आपको इस पर टाइम देना। और गाइज और एक चीज़ इंपॉर्टेंट है यूट्यूब वीडियो में, वो है कि हम लोग को एंड स्क्रीन भी यूज़ करना चाहिए, ताकि गाइज वीडियो का जो लास्ट आए तो उस जगह पे एंड स्क्रीन रहेगा, तो हम लोग वहाँ एंड स्क्रीन में और बहुत सारा वीडियो को ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या है, एंड स्क्रीन भी एडिट करना होता है, उस पर भी वीडियो आ जाएगा अगर नहीं है। और अगर आप लेट से वीडियो देख रहे हैं तो आई बटन में सजेस्ट होगा। ओके, तो यहाँ से आप बना सकते हैं देख के। तो गाइस एंड स्क्रीन कैसे बनाना है उस पर वीडियो आ जाएगा। और एंड स्क्रीन को ऐड करना, ऐड कैसे करना है तो हम लोग को सबसे लास्ट चले जाना है लेयर पे, वीडियो जहाँ एंड होता है, हम लोग का वीडियो जो शूट किए वो जहाँ एंड होता है सबसे लास्ट चले जाना है। उसके बाद वहाँ जाके मीडिया पे क्लिक करना है। ओके, मीडिया पे क्लिक कीजिएगा और उसके बाद आप जहाँ एंड स्क्रीन बना के रखे हैं वहाँ आप एंड स्क्रीन उसको सिलेक्ट कीजिएगा और सिंपली यहाँ से आ जाएगा एंड स्क्रीन। एंड स्क्रीन यहाँ आप देख सकते हैं इस तरीके से एंड स्क्रीन होता है और यहाँ हम लोग का instagram का भी प्रचार हो जाता है। आप दो वीडियो भी ऐड कर सकते हैं और अपना सब्सक्राइब बटन भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप एंड स्क्रीन यूज़ कर सकते हैं और कंप्लीट वीडियो एडिट कर सकते हैं यूट्यूब के लिए। अगर आप टैग वीडियो बनाते हैं या तो कोई भी ऐसा वीडियो बनाते हैं तो इतना सारा में आपका काम चल जाएगा। और इस तरीके से हल्का फुल्का एडिट कीजिएगा अच्छे से और आपका भी वीडियो चलेगा। और गाइस एक्सपोर्ट करना है तो शेयर बटन पे क्लिक करेंगे और फुल एचडी में करते हैं और यहाँ थर्टी फ्रेम रेट थर्टी कर देते हैं और बिट रेट हम लोग करेंगे ten M B P S, ten point five, five M B P S, five eight M B P S चलेगा। तो इस तरह सिंपली एक्सपोर्ट कर देंगे और उसके बाद अगर आपका वीडियो एक्सपोर्ट हो जाता है उसके बाद सिंपली जैसे अपलोड करते हैं उस तरीके से अपलोड कर देंगे। तो गाइस इस तरीके से आप एक वीडियो को कंप्लीट एडिट कर सकते हैं और बेसिक नॉलेज आपको मिल गया। और गाइस आपको एडवांस लेवल में अगर सीखना है तो आपको खुद से मेहनत करना होगा और आप जितना टाइम देंगे एडिटिंग में आपका एडिटिंग उतना बेटर हो जाएगा। सो गाइस आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे अगर आप नए हैं तो मुझे भी सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.